नमश्कार आदाप सस्टेका दोस्तों CLG के क्रिकिट कल तक सेगिवेंट में आप सभी का स्वागत है जहां चन्द मिल्टों में हम आपको बीते दिनों की अपडेट्स प्रोवाइड करेंगे जो शायद आप से मिस हुई हो तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी पहली सूचना से वाई रॉयल चलिंजर बैंगलूरू ने विमन्स प्रिमियर लीग में पहली जीत हासल कर ली है टीम ने यूपी वार्यर्स को पाच विकेट से हराया है इस जीत के साथ ही बैंगलूरू ने लीग के प्ले आफ में प्रवेश करने की उमीदे कायम रखी है हाथसे में गंभीर रूप से घायल हुए टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबास रिशब पंद अब ठीक हो रहे है पंद ने इसकी जलग सोशल मीडिया पे दिखलाई है उन्होंने बुदवार को एक वीडियो जारी किया जिसमें वो सुमिंग पूल के अंदर पानी में चलते नजर आ रहे हैं और हाथ में एक स्टिक है डेली कैपिटल्स की टीम ने आईपियल 23 के लिए अपने नए कप्तान और उपकप्तान का एहलान कर दिया है इंडियन प्रेमियर लीग की आने वाली सीजन में डेविड वार्नर को टीम की कमांड सौपी गई है तो वहीं अक्सर पटेल उपकप्तान बनाए गए है पॉर्टर गवास का ट्रोफी के बाद अब बारी है तीन मैचस की ओडियाई सीरीज की जहाँ पर भाई विराट कोली तीन मैचों की वंडे सीरीज में 191 रन बनाते ही इस फॉर्मैट में 13,000 रन पूरे कर लेंगे वो ऐसा करने वाले पांचवे खिलाडी बन जाएंगे वही ओडियाई सीरीज में शेयर्स अईयर भी चोट के चलते बाहर हो चुके हैं अब ना सरिफ ओडियाई सीरीज बलकि IPL के जाज़तर मैचों में भी शेयर्स खेलते नहीं दिखाई देंगे और ऐसे बे कोलकाता की कमान कौन समानेगा ये बड़ा सवाल है अनुववी आंद्रेडा सलसुनी नारायन और युवा वल्लेवाज नितीश राना का नाम आगे चल रहा है वही कोलकाता नाइट राइडर ने रिंकू सिंग का भी एक वीडियो शेयर किया है जिसमें फैन ने रिंकू सिंग को गेम चिंजर बताया उस फैन को रिप्लाइ देते हुए कोलता ने रिप्लाइ में रिंकू को अपना कप्तान बताया है और इसी के साथ एक बार फिर चर्चा गरम है कि क्या शेयर सियर की अनुपस्थिती में रिंकू सिंग कुछ मैचों के लिए कोलकाता की कप्तानी करेंगे दोस्तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में हमें जरूरू बताएं विलहाल के लिए इस वीडियो पर लगाते हैं लगाम क्रिकेट के गलियारे से जुड़ी तमाम अपडेट्स आप तक हम पहुचाते रहेंगे तब तक के लिए ट्रिकेट लाइन गुरू को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन दबाए और इस्टरग्राम पे भी फालो करें फॉर लेटेस्ट अपडेट्स